देखो दोस्तों, मैंने आप लोगों को पहले ही बोला था Maruti Jimny जो 2022 में लॉन्च होने वाली है, इसके बारे में जानकारी मैंने आप लोगों को पहले ही दे दी थी कि 2022 में ये गाड़ी लॉन्च हो सकती है। लेकिन अब एक लेटेस्ट रिपोर्ट निकल कर आई है और इस रिपोर्ट में कहा गया है कि ये गाड़ी, ये जो जनवरी मंथ करंट चल रही है 2022 की, इसी मंथ में लॉन्च होने वाली है 5 Door Maruti Jimny. लेकिन वेट वेट वेट, आप लोग रुक जाओ, इतना ज्यादा ओवर एक्साइटमेंट मत हो। ये जो अपडेट है या फिर ये जो न्यूज़ है, ये कुछ अलग न्यूज़ है, कुछ अलग तरीके की डिटेल्स इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो ये जो 5 Door Jimny Launch होने वाली है इस जनवरी मंथ में, ये एक प्रोटोटाइप मॉडल है और इनको बनाया है जापान के निहोन ऑटोमेटिव टेक्नोलॉजी स्कूल, मतलब शॉर्ट फॉर्म में हो जाता है नेट्स। तो नेट्स के कुछ बच्चों ने इस प्रोटोटाइप मॉडल को बनाया है और ये एक 5 डोर एसयूवी होने वाली है जिमनी की। और इसमें जिस बॉडी शेप का इस्तेमाल किया गया है वो कंपनी से ही लिया गया है, लेकिन इस कार में जो चैसी सेटअप लगाया गया है वो कंपनी की ओर से नहीं है, वो इन लोगों ने खुद ही डेवलप करा है, जो आप लोग पिक्चर में देख सकते हो। और इस चैसी में इन्होंने जो कंपनी से जो टायर आती है या फिर सस्पेंशन सेटअप आती है उनको भी रिप्लेस करा है और एक बड़े साइज की टायर का इस्तेमाल किया है और सस्पेंशन सेटअप भी खुद ही इन लोगों ने ही बनाया है। और ये जो मॉडल है ये 3 डोर मॉडल थी, लेकिन इन्होंने 5 डोर मॉडल में इसको कन्वर्ट करा है। और कन्वर्ट करने के लिए इस गाड़ी को, गाड़ी के जो ये बॉडी शेप है, इस बॉडी शेप को बीच से मिडिल से काट करके यहाँ पर इन लोगों ने कस्टमाइज करके 400 मिलीमीटर इसके व्हील बेस को बढ़ा दिया है ताकि 5 डोर कार ये हो सके। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इंडिया की तरह जापान में भी इस कार की बहुत ज्यादा क्रेज है। और इस गाड़ी में इन लोगों ने इस्तेमाल किया है कंपनी का ही 1.5 litre 4 cylinder naturally aspirated petrol engine, जो 103 bhp और 138 एनएम टॉर्क पैदा करता है। लेकिन इसमें भी इन लोगों ने कारीगरी करी है और इस इंजन में इन लोगों ने टर्बो चार्ज सेटअप को लगाया है, जिसका मदद से इस गाड़ी का इंजन अब और भी ज्यादा पावर जनरेट करेगी। लेकिन हाँ, कितने पावर जनरेट करेगी वो एग्जैक्ट हमें पता नहीं चला है, जो न्यूज हमें मिली है उसमें इसकी जानकारी नहीं है। ये गाड़ी इसी मंथ 2022 में लॉन्च होने वाली है और ये एक ऑटो शो होगा जिसका नाम मैं आप लोगों को बताता हूँ, जिसका नाम होगा टोक्यो ऑटो सैलून। तो ये जो ऑटो शो है जिसका नाम है टोक्यो ऑटो सैलून, तो यहाँ पर ही ये बच्चे इस प्रोजेक्ट को पेश करने वाले हैं और रिवील्ड करने वाले हैं। तो हो सकता है जो करंट मॉडल जिमनी आएगी कंपनी की तरफ से इंडिया में, उसका डिजाइन या फिर डिटेल्स कुछ इसी तरीके की होगी, ये कार दिखेगी कुछ इसी तरीके की। लेकिन हाँ, टायर सेटअप या फिर सस्पेंशन सेटअप या फिर चैसी कंपनी की बनाई गई स्टैंडर्ड नियम के अनुसार ही होने वाली है। ये बच्चों ने जो बनाया है ये आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये एक अपडेट थी या फिर एक न्यूज थी।
जो जापान से आ रही थी, तो मैंने सोचा आप लोगों को बता दूं तो बता दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, ऐसे ही कंटेंट देखने के लिए। तो चलिए फिर मिलता है आपसे एक और आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज के इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।